Hero Pleasure Plus X-Tec Price Sporty Look के साथ Hero Pleasure Plus X-Tec Launch कीमत होगी इतनी Hero Pleasure Plus X-Tec Price अब इस कमपनी ने इस सेग्मेंट में ग्रहकों को कुछ नई सुविधाओं का लाब देने के लिए एक लेटिस्ट वेरियंट को शामिल किया है आए जानते हैं प्लेजर प्लस X-Tec Sports वेरियंट से जुड़े डिटेल्स के बारे में विस्तार से Hero Pleasure Plus X-Tec Price भारती ओ आटो मार्केट में दो पहिया वाहन निर्माता कमपनी Hero Motor को प्लेजर प्लस स्कूटर की शानदार बिक्री करती है अब इस कमपनी ने इस सेग्मेंट में ग्राहकों को कुछ नई सुविधाओं का लाग देने के लिए एक लेटस्ट वेरियंट को शामिल किया है प्लेजर प्लस एक स्टेक स्पोर्ट के नाम से लांच हुए इस स्कूटर को शानदार ग्राफिक्स और नई पेंट स्कीम एबराक्स ओरंज ब्लू थीम के साथ पेश किया है जो कि इस स्कूटर को स्पोर्टी लुक प्रदान करता है प्लेजर प्लस के उत्पादन के 18 साल पूरे होने पर कम्पनी ने प्लेजर प्लस एक स्टेक स्पोर्ट्स नए पेंट स्कीम में और अंज और वाइट लिबेरी के साथ गहरे ब्लू कलर की थीम के साथ अथारा हंग को बड़े ही अकर्शक डिजाइन के साथ अंकित किया है प्लेजर प्लस एक स्टेक स्पोर्ट्स अप्डेटेट फीचर्स इस नए स्कूटर की डिजाइन की बात करें तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। कुछ चीजों को छोड़कर ये हुबहु मौजूदा मॉडल के जैसे ही दिखती है। डिजाइन में थोड़े बहुत परिवर्तन में इसके फ्रंट मिरर्स को क्रोंग फिनिश के बजाएं मैट फिनिश के साथ अप्टेट किया गया है। प्लेजर प्लस एक्स्टेक स्पोर्ट स्कूटर अन्य फीचर के मामलों काफी कुछ एक्स्टेक वेरियंट की खूबियों को साजा करती है। प्लेजर प्लस एक्स्टेक स्पोर्ट स्पॉवर इंजन Hero Pleaser Plus X-Tek में मौजूद इंजन पॉवर की खूबियों की बात करें तो इस स्कूटर के इंजन को मौजूदा मॉडल के समान ही रखा गया है इस इंजन को CVT gearbox के साथ भी connect किया गया है कमपनी ने इसको स्कूटर 110.9 गन सेंटीमीटर एर कूल्ड सिंगल सिलेंडर इंजन को शामिल किया है साथ ही ये 8.1 पीस की पावर और 8.7 न्यूटन मीटर टॉप जनरेट करने की क्षमता रखता है Pleaser Plus X-Tek Sports कीमत भारतिय बाजार में हीरो के इस नए वेरियंट की X-Shot Room कीमत 89,730 रुपे रुपे है वही इसका बेस वेरियंट मूल कीमत से 8,900 रुपे सस्ता हो सकता है लांच होने के बाद यह मॉडल हॉन्डा दियो और TVS Scootie Jist से मुकाबला करता है Pleaser Plus X-Tek Sports वेरियंट को हीरो कमपनी कुल 6 वेरियंट में पेश करेगी इन स्कूटर्स से मुकाबला इसमें आरामधायक सीट, काफी स्टोरेज स्पेस और स्मूद राइट जैसी खूब या मिलती है खास दोर पर अगर आप शहर में रहते हैं या युवा है तो हीरो का नया स्कूटर आपके लिए एक अच्छी चोईस हो सकता है स्टाइलिश और प्रैक्टर स्कूटर की तलाश कर रहे लोगों के लिए ये स्कूटर बहतर आप्शन बन सकता है हीरो ने प्लेशर प्लस एक्स्टेक स्पोर्ट्स को लाइन अप में शामिल करके स्कूटर रेंज में पर्फॉर्मेंस और स्टाइल का दम भरने की कोशिश की है हीरो का नया स्कूटर अपने फीचर्स और रेंज के बलबूते एक पैसा वसूल स्कूटर बन सकता है इसका अलग डिजाइन और एडवांस फीचर्स इसे इंडिया की कम्टीटिव स्कूटर मार्केट में जगह बनाने में मदद कर सकते हैं भारतिय मार्केट में इसका मुकाबला हॉन्डा एक्टिवा 6 जी, हॉन्डा डियो, टीवी एस चुपिटर, हीरो जूम और टीवी एस स्कूटर जेस्ट 110 से होगा वीदियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें